नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। N T U G C NET J R F Hindi विषय की तैयारियों के अंतर्गत दोस्तों आज हम इकाई तीन साहित्य शास्त्र के बारे में जल्दी जल्दी क्विक रिवीजन करेंगे दोस्तों। तो इसमें जो मुख्य चीज़ें हैं देखिए, काव्य लक्षण, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन, तो इन चीज़ों के बारे में हम मुख्यतः आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले देखिए साहित्यशास्त्र के अंतर्गत, पहले इसका नाम काव्यशास्त्र हुआ करता था, अब इसको साहित्यशास्त्र के अंतर्गत रखा गया है और ये हमारी इकाई तीन है। इसमें हम काव्य के लक्षण, काव्य हेतु और काव्य प्रयोजनों के बारे में थोड़ी सी चर्चा आज इस वीडियो में करेंगे। तो इसके बाद के जो देखिए जो प्रमुख संप्रदाय, सिद्धांत, रस, अलंकार, रीति, वक्रोक्ति और औचित्य, तो यहाँ से एक एक प्रश्न पूछने की संभावना हर बार रहती ही है। और साथ ही साथ इसमें देखिए शब्द शक्ति, काव्य गुण और काव्य दोष, तो इनके बारे में भी हम अपनी अपनी आने वाली जो वीडियोज़ होंगी हमारी उसमें डिस्कस करेंगे। तो ये क्विक रिवीजन रहेगा हमारा दोस्तों इसके अंतर्गत। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं काव्य लक्षण के बारे में संस्कृत आचार्यों के मत क्या क्या हैं। अगर संस्कृत आचार्यों की बात हम करें, यहाँ पर मैंने पूरे सिस्टमेटिकली इनको रख दिया है कि किस कवि का या किस जो हमारे विद्वान रहे हैं, संस्कृत के आचार्य रहे हैं, उनका जन्म काल के आधार पर मैंने उनको रखने की कोशिश की है। साथ ही साथ उन्होंने जो काव्य के लक्षण बताए हैं उसके बारे में भी बात की हुई है। सबसे पहले अगर अगर हम बात करें भरत मुनि की, तो भरत मुनि का समय सबसे पहले ही माना जाता है काव्य शास्त्र में, और ये विक्रम की तीसरी शताब्दी के आसपास था। तो आप चाहें अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर यहाँ से जितने भी इसके बाद आएंगे, जैसे भामह होगा, दंडी होगा, तो इनको मैंने सिस्टमेटिकली और पूरे क्रम अनुसार रखा हुआ है। ठीक है, सबसे पहले देखिए भरत मुनि है, ये विक्रम की ती, तीसरी शताब्दी में हुए हैं। तो ये कहते हैं कि इनके जो नाट्यशास्त्र है, ये नाटक को काव्य का एक रूप माने तो भरत मुनि का नाट्यशास्त्र सबसे प्रथम काव्यशास्त्र का ग्रंथ ठहरता है। तो सबसे पहला जो ग्रंथ है भरत मुनि का नाट्यशास्त्र, यही काव्यशास्त्र का पहला ग्रंथ माना जाता है। परंतु इसमें क्या है कि इसमें कोई भी काव्य के लक्षणों के बारे में इन्होंने चर्चा नहीं की गई है, इसलिए उन्होंने कोई भी काव्य का लक्षण इसमें नहीं दिया है। तो इसलिए भरत मुनि का जो काव्यशास्त्र, जो नाट्यशास्त्र है, उसमें हमें काव्य के जो लक्षण है वो नहीं दिखाई देते हैं। अगर इसके बाद की हम बात करें कि सबसे जो प्राचीन परिभाषा में मिलती है अग्निपुराण में मिलती है, और इसी को कहा जाता है, विद्वान मानते हैं कि इसी को ही हमें मानना चाहिए, जिसमें देखिए क्या कहा कहा गया है, इष्ट अर्थ को प्रकट करने वाली पदावली से युक्त ऐसा वाक्य काव्य है जिसमें अलंकार प्रकट हो और जो दोष रहित और गुणयुक्त हो। तो देखिए ये अग्निपुराण में क्या कहा गया है कि काव्य क्या है, जो क्या हो, अलंकार जिसमें हो और दोष जिसमें कम हो और गुण जिसमें ज़्यादा हो, तो वही क्या है, वही काव्य है। तो ये काव्य के लक्षण सबसे पहले अग्निपुराणों में इनकी चर्चा की हुई है। ठीक है, दूसरे इसके बाद आते हैं देखिए भामह, जो इनका जो समय है छठवीं शती पूर्व है ना। तो देखिए पहले भरत मुनि थे तीसरी में, और अब आचार्य जो भामह हैं ये कब हैं, हमारे छठवीं शती पूर्व में है। तो इन्होंने देखिए इनका जो ग्रंथ है काव्यालंकार, तो यहाँ से आपका दूसरा प्रश्न ये क्लियर होता है कि आचार्य दंडी ने किस ग्रंथ की रचना की है, काव्यालंकार की। और इसमें ये क्या कहते हैं देखिए काव्य लक्षण के बारे में, शब्दार्थो सहितो काव्यम। और बहुत महत्वपूर्ण है ये पंक्ति, हमेशा परीक्षा में इसको पूछा जाता है। मिलान के लिए बहुत सारे बार ये इनके दंडी, भामह, मम्मट वगैरह की जो रचनाएं वो आ जाती हैं, या इनकी जो पंक्तियां हैं काव्य लक्षण के संबंध में क्या कही हैं वो भी पूछी जाती हैं। ठीक है, तो ये कहते हैं शब्दार्थों सहित काव्यम, कि शब्द और अर्थ के समेत जो क्या बनता है, काव्य बनता है। ठीक है, उसके बाद देखिए दंडी जो सातवीं शती में आते हैं, तो दंडी की जो रचना है काव्यादर्श। तो काव्यादर्श में ये कहते हैं कि शरीरम तावदिष्ठात व्यवच्छिन्ना पदावली। तो ये रचना, ये पंक्ति किसकी है, ये आचार्य दंडी की है और दंडी सातवीं शती में हुई है। काव्यादर्श इनकी प्रमुख रचना है। शरीरम तावदिष्टात व्यवच्छिन्ना पदावली इनकी प्रमुख पंक्ति है जो काव्य लक्षण के संबंध में है। नेक्स्ट है उसके बाद देखिए वामन, ये आठवीं शती के उत्तरार्ध में हुए हैं और इनकी जो रचना का नाम है काव्यालंकार सूत्रवृत्ति। तो एक ही पंक्ति में मैंने सारी चीज़ें इनकी कवर करने की कोशिश की है। पहले इनका जन्म कब था, इनका समय कब है, ठीक है, इनकी रचना क्या है और इन्होंने कौन सी परिभाषा दी है। तो काव्यालंकार सूत्रवृत्ति इनकी जो इनकी जो रचना है और इसमें इन्होंने क्या बोला है इसके लिए, काव्य के लक्षणों के लिए, कि काव्य शब्द अयम गुणालंकार संस्कृति शब्दार्थ और वर्तते। ठीक है, तो ये इनकी प्रमुख परिभाषा है। ठीक है, उसके बाद आते हैं रुद्रट, इनका समय है नवीं शती का पूर्वार्ध। तो ये कहते हैं ननु शब्दार्थों काव्यम। तो ननु शब्दार्थों काव्यम ये पंक्ति किसकी है, ये है आचार्य रुद्रट की। रुद्रट का समय है नवीं शती का पूर्वार्ध। तो प्रश्न बनने की जो संभावना है वो इस तरीके से ही बनती है कि कौन सी पंक्ति किसकी है और इसका समय कब है इनका और इनकी प्रमुख रचना क्या है। इस तरीके से ही आपने इनको याद रखना है। इससे बाहर से आज तक जो हमारा काव्यशास्त्र है वहाँ से प्रश्न नहीं पूछा गया है। ठीक है, आनंदवर्धन है, ये नवीं शती के उत्तरार्ध में हुए हैं। तो देखिए रुद्रट थे नवीं शती के पूर्वार्ध में, जबकि आनंदवर्धन आ गए इसके उत्तरार्ध में, मतलब जो नवीं शती था उसके अंतिम समय में हुए हैं आनंदवर्धन। ठीक है, तो इनकी जो प्रमुख जो पंक्ति है देखिए, शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम। ठीक है, तो ये पंक्ति भी बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा गया है इसको भी। ठीक है, तो इनको भी याद रखना जरूरी है और इनको समझना जरूरी है। मम्मट बारहवीं शती में हुए और मम्मट की जो रचना है काव्य प्रकाश, तो इसमें इन्होंने कहा है कि तद्दोषो शब्दार्थो सगुणावलंकृति पुनः क्वापि। तो मम्मट की पंक्ति भी बहुत महत्वपूर्ण है, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसको अपनी डायरी में, अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। ठीक है, हेमचंद्र है देखिए बारहवीं शती, तो ये कहते हैं कि बारहवीं शती में हेमचंद्र हुए हैं और ये कहते हैं अदोषो सगुण अलंकारो च शब्दार्थो काव्यम। ठीक है, बिना दोष के सगुण अलंकार के गुण की जिसमें हो समाहित हो, अलंकार हो चाहे शब्दार्थ हो, वही क्या है, काव्य है। आचार्य विश्वनाथ चौथी चौदहवीं शती में हुए हैं और इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए साहित्य दर्पण, उसमें ये कहते हैं वाक्य रसमात्मकम काव्यम। तो ये वाक्य काव्य में क्या मानते हैं, रस की वो मानते हैं कि रस उसमें होता है। ठीक है, तो इसको हम देखेंगे भी आगे कि तीन आधारों पर इनका वर्गीकरण किया जाता है, रस, शब्द और अर्थ के आधार पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पंडित जगन्नाथ, ये सत्रहवीं शती में हुए हैं और इनकी जो प्रमुख रचना है ये रस गंगाधर, ठीक है। पंडित जगन्नाथ आखिरी हैं, ये सत्रहवीं शती में हुए और रस गंगाधर इनकी जो है प्रमुख कृति है, जिसमें ये कहते हैं रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, कि जो रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम ये किसकी है, यह पंडित जगन्नाथ की, और ये हुए हैं सत्रहवीं शती में। रस गंगाधर इनकी प्रमुख कृति है। तो ये तो होगी काव्य लक्षण के बारे में बातें। अब देखिए संस्कृत में जो काव्य लक्षण आचार्यों ने मुख्यतः तीन आधारों पर किया है, इनके काव्य लक्षणों को आधार पर जो आचार्यों को तीन आधारों पर बांटा गया है। सबसे पहले शब्दार्थ के आधार पर, तो देखिए जो शब्दार्थ के आधार पर हैं वो है भामह, रुद्रट, वामन, कुंतक, मम्मट, आनंदवर्धन, क्षेमेंद्र, राजशेखर इत्यादि। तो ये किसमें आते हैं, जो शब्दार्थ के आधार पर काव्य के लक्षण करते हुए दिखाई देते हैं। शब्द के आधार पर देखिए जिन्होंने इसका वर्णन किया है किसका, काव्य लक्षणों का, तो वो है दंडी, जयदेव और आपका जगन्नाथ। तो ये शब्द के आधार पर आते हैं। उसके बाद रस और ध्वनि के आधार पर, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, विश्वनाथ और भोजराज, तो यही मानते हैं काव्य लक्षण के लिए रस और ध्वनि को आधार, ठीक है। तो ये होगी संस्कृत में काव्य लक्षण आचार्यों ने जो मुख्यतः तीन आधार किए हैं उसके बारे में बात। अब हम देख लेते हैं पाश्चात्य विद्वानों के अनुसार काव्य के लक्षण क्या हैं। तो देखिए इसमें सबसे पहले ड्राइडन का विचार है, ये कहते हैं कि कविता सुस्पष्ट संगीत है। तो यहाँ से पंक्तियाँ कई बार पूछी गई हैं परीक्षा में, इनको याद रखना बहुत ज़रूरी है, इनको समझना बहुत ज़रूरी है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, इनको भी आपको देखना पड़ेगा पेपर से पहले एक बार, क्योंकि ये पूछी जाती हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद देखिए कॉलरिज, तो ये लिखते हैं कि सर्वोत्तम शब्द अपने सर्वोत्तम क्रम में कविता होती है। तो कई बार ये पंक्तियाँ पूछी जा सकती हैं, ठीक है, कि सर्वोत्तम शब्द में अपने सर्वोत्तम क्रम में कविता होती है, वही क्या है, कविता है, जहाँ पर सर्वोत्तम शब्द क्या है, क्रम में रखे गए हों, निश्चित क्रम में रखे गए हों। वर्ड्सवर्थ के अनुसार देखिए कविता क्या है, कविता प्रबल अनुभूतियों का सहज उद्रेक है जिसका स्रोत शांति के समय में समृद्ध मनोवेगों से फूटता है। तो ये वर्ड्सवर्थ की परिभाषा है कि ये मानते हैं कि काव्य के लक्षण में क्या होता है कि जो प्रबल अनुभूतियों का सहज उद्रेक होता है, ठीक है। उसके बाद मैथ्यू आर्नोल्ड हैं, ये कहते हैं कि कविता अपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है। तो देखिए यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना इस तरीके से है कि कविता अपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है, किसने कहा है, या किसकी पंक्ति है, या परिभाषा किसने दी है। तो यह है मैथ्यू अर्नोल्ड की बहुत महत्वपूर्ण परिभाषा है इनकी ये। पीबी शैली के अनुसार देखिए सर्वसुखी और सर्वोत्तम मनों के सर्वोत्तम और सर्वाधिक सुखपूर्ण क्षणों का लेखा क्या है, कविता है। तो ये कहते हैं शैली। हमारे सबसे मधुर गान वे हैं जिनमें विषादपूर्ण भाव व्यक्त किए जाते हैं। तो इन्होंने दो परिभाषाएं दी हैं। देखिए दूसरी यह है कि हमारे जो सबसे मधुर गीत हैं, जो गान हैं, जिनमें विषादपूर्ण भाव व्यक्त किए जाते हैं, वही क्या है, काव्य के लक्षण हैं या वही काव्य है।
उसके बाद मैथ्यू अर्नोल्ड के अनुसार देखिए, ये कहते हैं कविता जीवन की सौंदर्यमयी और आनंदपूर्ण व्याख्या है। तो अर्नोल्ड कहते हैं कि कविता क्या है, सौंदर्यमयी और आनंदपूर्ण व्याख्या है। वर्ड्सवर्थ बोलते हैं कि कविता प्रबल भावों का सहज उच्छ्वास है। तो आपने देखा होगा कि इस पंक्तियों को भी पूछा गया है, ये वाली पंक्ति जो है वर्ड्सवर्थ की बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है, ये इसको भी परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है। हो सकता है इस बार पूछ लिया जाए, इसको एक बार समझना जरूरी है, याद करना जरूरी है। लॉर्ड मैकाले कहते हैं शब्दों की काल्पनिक जाल में फंसाने वाली जादूगरनी कविता है। तो देखिए शब्दों की काल्पनिक जाल में फंसाने वाली जादूगरनी ये कविता को कहते हैं, काव्य को, ठीक है। अरिस्टोटल के अनुसार देखिए आदर्श का प्रदर्शन ही कविता है और कविता का तत्व है कल्पना। तो आधा करके इसको बोला जा सकता है कि कविता का तत्व कल्पना किसने माना है, तो यह है अरस्तु ने। उसके बाद आते हैं हडसन, तो ये कहते हैं कि कविता कल्पना और भाव के द्वारा जीवन की व्याख्या है। तो देखिए कविता के लिए क्या क्या चीज़ें मानते हैं, काव्य के लिए कल्पना, भाव और भाव के द्वारा जीवन की व्याख्या, कल्पना और भाव, ठीक है, हडसन। तो ये याद रखना है, हडसन से कल्पना और भाव। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये क्विक ही हम कर रहे हैं रिवीजन, क्योंकि चार दिन बाद हमारी परीक्षा है और इसको हमें एक बार देखना ही है सिर्फ, ताकि जो हमने आज तक पढ़ा हुआ है उसका हमारे साथ थोड़ा सा रिवाइज हो जाए। फिर आते हैं हिंदी के कवि। देखिए ये काव्य के लक्षणों के बारे में क्या कहते हैं, ये कहते हैं सबसे पहले इसमें केशवदास आते हैं, यद्यपि सुजाति सुलक्षणी, तो ये आपने बहुत बार पढ़ी होगी ये पंक्तियाँ, तो ये किसकी हैं, केशवदास जी की हैं। भूषण बिनु न विराज, बिनु न विराज कविता बनिता में तक बहुत बार पूछा गया है इनको भी, तो ये इनकी महत्वपूर्ण पंक्ति है काव्य लक्षण के संबंध में। महावीर प्रसाद द्विवेदी, ठीक है, ये कहते हैं अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम की ही कविता है। तो अंतःकरण की जो वृत्तियां हैं उनका चित्र जब उकेरा जाता है तो वही क्या है, कविता है। फिर दूसरी जो पंक्ति कहते हैं, देखिए ये कवि काव्य के संबंध संदर्भ में कि कविता प्रभावशाली रचना है जो पाठक या श्रोता के मन पर आनंदमयी प्रभाव डालती है। तो ये भी कौन कहते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं। मनोभाव शब्दों का रूप धारण करते हैं और वही कविता, चाहे वह पद्यात्मक हो या फिर गद्यात्मक, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ये कहते हैं कि कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है। छोटी सी पंक्ति है, बहुत महत्वपूर्ण है, हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए। शुक्ल जी वैसे भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या पता कहाँ से पूछ लिया जाए, कोई नहीं जानता, इसलिए याद करना इसको भी जरूरी है। सत्वोद्रेक या हृदय की मुक्त अवस्था के लिए किया हुआ शब्द विधान काव्य है। तो ये हमने जब इनके प्रमुख कथनों के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर भी इस पंक्ति को डिस्कस कर लिया है, ठीक है। जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था क्या कहलाती है, रस दशा कहलाती है। तो इस वाली पंक्ति को भी हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है, अपने जो पीछे की जो प्रीवियस हमारे लेक्चर हुए हैं वहाँ पर हमने इसको डिस्कस किया है, जो शुक्ल के प्रमुख कथनों वाले हमारी वीडियो थी। कविता ही मनुष्य के हृदय को स्वार्थ संबंधों के संकुचित मंडल से ऊपर उठाकर लोक सामान्य भावभूमि पर ले जाती है, जहां जगत की नाना गतियों के मार्मिक स्वरूप का साक्षात्कार और शुद्ध अनुभूतियों का संचार होता है। तो ये भी कौन कहते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं। और इस वाले जो चौथा इनका कथन है देखिए, ये स्थापना और तर्क में भी कई बार पूछा गया है, तो इसलिए इस पूरे के पूरे इनके कथन को याद रखना है, दिमाग में बिठाना है, इसको समझना है कि ये क्या कहना चाह रहे हैं इसमें। नेक्स्ट है देखिए, छायावादी कवियों के अनुसार काव्य के लक्षण। तो छायावादी के कवियों ने भी काव्य के लक्षणों के बारे में चर्चा की हुई है। सबसे पहले जयशंकर प्रसाद है, देखिए वो कहते हैं कि काव्य क्या है, आत्मा की संकल्प संकल्पनात्मक अनुभूति है, ठीक है, जिसका संबंध विश्लेषण, विकल्प या विज्ञान से नहीं है, वह एक श्रेयमयी और प्रिय रचनात्मक ज्ञान धारा है। तो ये कहते हैं आचार्य राम सॉरी जयशंकर प्रसाद जी की काव्य आत्मा की क्या है, संकल्पात्मक अनुभूति है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कविता कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है और वह चित्रण इतना ठीक है कि उससे वैसे ही भावनाएं किसी दूसरे के हृदय में आविर्भूत होती हैं। तो ये कहती हैं महादेवी वर्मा जी, ठीक है। नेक्स्ट है सुमित्रानंदन पंत। तो इनकी ये पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है, कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। तो हो सकता है इसको पूछा जाए, है ना, इंपॉर्टेंट है ये, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट है देखिए, अन्य जो हिंदी लेखक हैं वो भी कविता के बारे में कुछ ना कुछ कहते हैं। सबसे पहले नाम आता है डॉक्टर नगेंद्र का। तो ये कहते हैं कि काव्य क्या है, आत्माभिव्यक्ति है, खुद को अभिव्यक्त करने के लिए क्या है, काव्य है। कविता सबसे पहले और सबसे अंत में शब्द हैं, ये कहते हैं अज्ञेय, ठीक है। जो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय थे वो कहते हैं कि कविता पहले और अंत में क्या है, शब्द ही हैं। सुदामा पांडे धूमिल ये कहते हैं कि कविता भाषा में आदमी होने की तमीज़ है। तो ये वाली इनकी पंक्ति भी बहुत महत्वपूर्ण है, है ना, आदमी होने की तमीज़ मानते हैं सुदामा पांडे धूमिल काव्य को। मुंशी प्रेमचंद जी कहते हैं कि काव्य जीवन की आलोचना है, ठीक है। तो प्रेमचंद की भी पंक्ति काफ़ी महत्वपूर्ण है, हो सकता है इसको पूछा जाए, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए काव्य हेतु, जो दूसरा आज का टॉपिक है। भारतीय काव्यशास्त्र में देखिए काव्य हेतु के तीन भेद बताए गए हैं, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। तो सबसे पहली बात तो यही हमें पता होनी चाहिए कि काव्य हेतु के कितने भेद हैं, तीन, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। तो इसके अंतर्गत भी विद्वानों ने अपने अलग अलग मत दिए हैं। देखिए यहाँ पर आचार्य भामह का मत सबसे पहले है कि अपने ग्रंथ, इनको जो काव्य अलंकार है, ये कहते हैं कि गुरु के उपदेश से जड़ बुद्धि भी शास्त्र अध्ययन करने में योग्यता प्राप्त कर लेता है, परंतु काव्य तो केवल प्रतिभाशाली व्यक्ति ही रच सकता है। तो भामह के अनुसार ये है कि जो काव्य की रचना कौन कर सकता है, प्रतिभाशाली व्यक्ति ही कर सकता है। और इसीलिए जो भामह है उनके अनुसार प्रतिभा क्या है वो वो ज़रूरी है। हेतु का मतलब होता है कि आवश्यकता एक तरीके से, मतलब है ना, क्या ज़रूरी है कविता के लिए। तो ये मानते हैं कि वो प्रतिभा ज़रूरी होना का होना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इनका जो श्लोक है वो नीचे दिया गया है, गुरु देशाध्येतुम शास्त्रम जड़ मिधुम अपलयम काव्यम तु जायतु जातु कश्चित प्रतिभावता, है ना, कि भामह प्रतिभा को काव्य का मुख्य हेतु स्वीकार करते हैं, क्योंकि इसके बिना क्या है, काव्य की रचना संभव नहीं है। तो ये आचार्य भामह मानते हैं, ठीक है, इन्होंने प्रतिभा को महत्वपूर्ण माना है काव्य रचना के लिए। नेक्स्ट देखिए उसके बाद आचार्य दंडी, तो यहाँ पर भी वो वैसे ही क्रमानुसार आ रहे हैं। सबसे पहले भामह का समय था, उसके बाद दंडी का समय है। तो इन्होंने अपने ग्रंथ काव्यदर्श में, ये मैंने पहले भी बता दिया कि इनका जो ग्रंथ है वो काव्यदर्श है।
तो ये देखिए किन किन चीज़ों को महत्वपूर्ण मानते हैं काव्य हेतु के अंतर्गत। प्रतिभा, आनंद, अभियोग और लोक व्यवहार को काव्य हेतु के रूप में माना है। तो ये कहते हैं कि नैसर्गिकी चौ प्रतिभा श्रुतम चौ बहु निर्मलम आनंदश्च वियोग अस्य कारणम काव्य संपदा, अर्थात निर्मल शास्त्र ज्ञान, नैसर्गिक प्रतिभा और बढ़ा चढ़ा अभ्यास काव्य संपत्ति के कारण होते हैं। तो किन कारणों से, हेतु का मतलब कारण, किन कारणों से काव्य जो है रचना होती है, तो ये ये चीज़ें ये बता रहे हैं। निर्मल शास्त्र ज्ञान, प्रतिभा होनी चाहिए और अभ्यास, तो ये सारी चीज़ें इसमें क्या है, ज़रूरी हैं काव्य रचना के लिए। नेक्स्ट है देखिए आचार्य वामन, तो ये काव्यालंकार सूत्रवृत्ति में प्रतिभा को जन्मजात गुण माना है। तो ये मानते हैं जो प्रतिभा है वो जन्मजात गुण होता है प्रत्येक व्यक्ति में, और इनके अनुसार देखिए कवित्व बीजम प्रतिभा प्रतिभानम कवित्वस्य बीजम, अर्थात प्रतिभा क्या है, कवित्व का बीज है। ठीक है, तो ये मानते हैं आचार्य वामन। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि प्रतिभा कवित्व का बीज है, यह किसने माना है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आचार्य वामन। नेक्स्ट देखिए आचार्य रुद्रट का मत, ये कहते हैं कि जो इनकी प्रमुख रचना है या ग्रंथ है इनका काव्यालंकार, ये मानते हैं इसमें प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास को काव्य का हेतु। तो मैक्सिमम जितने भी हमारे जो विद्वान रहे हैं उन्होंने इन तीनों चीज़ों को माना है कि ये ज़रूरी हैं और यही कारण हैं किसके, काव्य के। प्रतिभा के दो प्रकार बताते हैं ये, है ना, रुद्रट, सहजा एवं उत्पाद्या। सहजा जन्मजात और उत्पाद्या से लोक व्यवहार एवं अभ्यास उत्पन्न होता है। सहजा मतलब जो पहले से ही है व्यक्ति में, ठीक है, और उत्पाद्या मतलब जो वो आसपास से अपने इधर उधर से सीखता है, ठीक है। तो ये इन्होंने दो प्रकार माने हैं प्रतिभा के। मम्मट है देखिए, वो काव्य प्रकाश इनकी प्रमुख रचना है। इन्होंने तीन हेतु माने हैं, शक्ति, लोकशास्त्र का अन्वेषण और अभ्यास। तो तीन चीज़ें जरूरी है किसके लिए, काव्य रचना के लिए, ठीक है। तीन हेतु हैं, शक्ति, लोकशास्त्र का अन्वेषण, वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए राजशेखर। तो राजशेखर प्रतिभा और व्युत्पत्ति दो चीज़ें हैं, इनको ये काव्य का हेतु का काव्य का हेतु स्वीकार करते हैं। इनमें प्रतिभा के, इन्होंने प्रतिभा को दो रूपों में बांटा है, कार्यित्री और भावयित्री। तो यहाँ पर काव्यित्री लिखा है, यहाँ पर होगा कार्यित्री और दूसरा है आपका भावयित्री। कार्यित्री प्रतिभा जन्मजात और भावयित्री प्रतिभा का संबंध पाठक से होता है, ठीक है। नेक्स्ट है पंडित जगन्नाथ। तो ये कहते हैं कि रस गंगाधर इनकी प्रमुख रचना है और इसमें ये प्रतिभा को काव्य का हेतु स्वीकार करते हैं। तो इन्होंने भी सिंपली किसको माना है, प्रतिभा को ही काव्य का हेतु स्वीकार किया है। तो ये जो प्रमुख कवि हैं देखिए, प्रमुख रचनाकार हैं, इन्होंने क्या माना है कि प्रतिभा, अभ्यास और जो एक और चीज़ इन्होंने मतानी मानी है, इन तीनों चीज़ों को इन्होंने क्या माना है, काव्य के हेतु माना है, ठीक है। तो इसके बाद अब हम देख लेते हैं कि काव्य प्रयोजन जो है, तो किस कवि ने काव्य का प्रयोजन, प्रयोजन का मतलब होता है कि किस उद्देश्य से जो है काव्य लिखा जाता है। तो सबसे पहले आचार्य भरत मुनि देखिए, ये कहते हैं कि धर्म, यश, आयुष, हित और बुद्धि वृद्धि के लिए जो है काव्य रचना होती है। लोक उपदेश भी मानते हैं, ये दक्षता भी मानते हैं, चरम विश्रांति और प्राप्ति। तो ये है काव्य प्रयोजन आचार्य भरत मुनि के अनुसार। जो भामा है देखिए, वो मानते हैं चतुर् चतुर्वर्ग फल प्राप्ति। तो जो चार वर्ग की फल प्राप्ति है उसके लिए क्या है, काव्य रचना होती है। कीर्ति के लिए, की कीर्ति के लिए भी जो काव्य रचना रचा जाता है। सकल कला ज्ञान प्रीति, तो ये चीज़ों, इन चीज़ों के लिए भी काव्य होता है। ठीक है, दंडी मानते हैं कि लोक व्युत्पत्ति है और वामन कीर्ति और प्रीति के लिए, रुद्रट धर्म कीर्ति अनर्थोपशम अर्थ सुख और सुख प्राप्ति के लिए। नेक्स्ट है आनंदवर्धन। तो यहाँ पर देखिए सबके मैंने यहाँ पर थोड़े थोड़े रख दिए आपके सामने, पूरी की पूरी इमेज बुक में आपको मिल जाएगी। सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे की पुस्तक में अच्छे से इसको समझाया गया है, है ना। तो वहाँ से ही मैंने इसको उठाया है, आप वहाँ से भी इसको देख सकते हैं काव्य प्रयोजन के बारे में क्या क्या आचार्य मानते हैं कि किन प्रयोजनों से कविता रची जाती है। नेक्स्ट है देखिए जो काव्य प्रयोजन जो पाश्चात्य विचारक हैं वो क्या मानते हैं। हैसियट मानते हैं उपदेश, इसका प्रयोजन। होमर मानते हैं आनंद, प्लेटो लोकमंगल। ठीक है, उसके बाद एरिस्टोटल है देखिए, ये मानते हैं आनंद और ज्ञान अर्जन के लिए। जॉन ड्राइडन मानते हैं आनंद और शिक्षा के लिए, जबकि कॉलरिज भी आनंद के लिए मानते हैं। तो मैक्सिमम इसमें जितने भी है देखिए वो क्या मानते हैं कि आनंद, नीति और शिक्षा के लिए ही काव्य का काव्य का प्रयोजन है। ठीक है, नेक्स्ट है पाश्चात्य काव्यशास्त्र में काव्य प्रयोजन के तीन वर्ग किए गए हैं, एक लोकमंगलवादी, दूसरा आनंदवादी और तीसरा समन्वयवादी। तो जो लोकमंगलवादी हैं देखिए वो कौन कौन से हैं, प्लेटो, रस्किन और टॉल्स्टॉय। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए, मान लीजिए आपको प्लेटो दे दिया और टॉल्स्टॉय दे दिया कि ये पाश्चात्य जो काव्यशास्त्र शास्त्री हैं तो ये किन के अंतर्गत आते हैं, तो ये लोकमंगलवादी है, आनंदवादी है या समन्वयवादी हैं। तो इनके बारे में भी हमें जानकारी होना जरूरी है। तो आनंदवादी देखिए कौन कौन से हैं, होमर, कॉलरिज और नियो टॉलमेस। ठीक है, फिर समन्वयवादी जो है वो देखिए वो कौन है, अरस्तु है, ड्राइडन है, हॉरेस है और आपका वर्ड्सवर्थ, मैथ्यू आर्नोल्ड। तो ये क्या है, ये समन्वयवादी रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए उसके बाद हिंदी काव्यशास्त्र में जो काव्य का प्रयोजन मानते हैं कि काव्य का प्रयोजन क्या है, जो हिंदी के साहित्यकार हैं वो क्या मानते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र इसमें सबसे पहले देखिए इन्होंने क्या माना है, आनंद की अनुभूति और लोकहित की भावना को प्रमुख काव्य का प्रयोजन माना है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने माना है कि आनंद की अनुभूति के लिए और लोकहित के लिए ही जो है काव्य रचना होती है। महावीर प्रसाद द्विवेदी की बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति देखिए, केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। कि मतलब जो काव्य है वो उस वो सिर्फ मनोरंजन करने के लिए नहीं होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश भी होना चाहिए, तभी वो काव्य है। तो इसलिए काव्य का प्रयोजन क्या मानते हैं, उपदेश को मानते हैं। ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं देखिए, वो कहते हैं कविता का अंतिम लक्ष्य जगत के मार्मिक पक्षों का प्रत्यक्षीकरण करके उनके साथ मनुष्य के हृदय का सामंजस्य स्थापन करना है।
तो ये कौन कौन मानते हैं? शुक्ल जी मानते हैं कि आखिरी जो उसका लक्ष्य क्या होता है कि जो जगत के जो जितने भी मार्मिक पक्ष हैं, है ना, जिन पर भी लिखा जाए, वो क्या है, उनका जो मनुष्य के हृदय के साथ सामंजस्य स्थापित करना ही कविता का प्रयोजन होता है। मतलब कहने का अभिप्राय ये है कि जो भी संसार में या इस भूमंडल में जो भी चीज़ें घट रही हैं, ठीक है, उन सब के ऊपर इस तरीके से लिखा जाए ताकि वो ऐसा लगे कि वो मनुष्य के हृदय में के साथ एक तरीके से सामंजस्य बिठा रहा है। जैसे हम एक गरीब की अभिव्यक्ति कर रहे हैं तो उसमें उसके तल तक हमें पहुंचना पड़ेगा कि वो वास्तव में किस तरीके की ज़िंदगी जीते हैं, ठीक है। तो ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की वही कविता का लक्ष्य होना चाहिए, प्रयोजन होना चाहिए। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी देखिए ये क्या कहते हैं, आत्मानुभूति ही काव्य का प्रयोजन है। तो ये देखिए ये भी ये मानते हैं कि आत्मानुभूति ही क्या है, काव्य का प्रयोजन है। फिर नगेंद्र जी आते हैं, वो कहते हैं कि साहित्य का प्रयोजन आत्माभिव्यक्ति है। कवि या लेखक के हृदय में जो भाव या विचार उठते हैं उन्हें वह प्रकाशित करना चाहता है। तो ये कौन कहते हैं, डॉक्टर नगेंद्र जी कहते हैं। तो काव्य शास्त्र में जो काव्य प्रयोजन है देखिए वो हिंदी जो हमारे इतिहास सॉरी साहित्यकार रहे हैं उन्होंने ये ये परिभाषाएं ये ये बातें कही हुई हैं, ठीक है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने मानव कल्याण को ही साहित्य का प्रयोजन माना है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी मानते हैं कि मनुष्य का जो कल्याण ही साहित्य का प्रयोजन होना चाहिए। जयशंकर प्रसाद ने मनोरंजन और शिक्षा को काव्य का प्रयोजन माना है। तो दोनों चीज़ें मानी है प्रसाद ने, मनोरंजन भी और शिक्षा भी काव्य का क्या है, प्रयोजन है। पंत जी कहते हैं कि स्वांत सुखाय और लोकहिताय को काव्य प्रयोजन, ठीक है। नेक्स्ट है महादेवी वर्मा, तो ये कहती हैं कि मानव हृदय में समाज के प्रति विश्वास उत्पन्न करने करना क्या है, काव्य का प्रयोजन है। मानव हृदय में समाज के प्रति विश्वास, ठीक है। ये थे दोस्तों काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन और काव्य लक्षण के बारे में। इसके बाद हम आगे की जो चीज़ें हैं, जितने भी वाद हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।